सो दोस्तों, क्या आप लोग भी कल सेकेंड सीटिंग में राजनीति विज्ञान के पेपर दीजिएगा, परीक्षा दीजिएगा और आप भी चाहते हैं कि परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, तो आप सभी के लिए लेके आए हैं राजनीति विज्ञान के वैसे वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में जो भी प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप लोग सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले एक लाइक जरूर कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि और भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख सके। सो दोस्तों, आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, सभी प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, आपके स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा का गठन किस योजना के आधार पर हुआ? सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, भारत की संविधान सभा का गठन किस योजना के आधार पर हुआ। नीचे चार ऑप्शन दिया है, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है, कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर हुआ। तो एक का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न दो नंबर है, संविधान निर्मात्री सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो दो का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न तीन नंबर है, संविधान निर्मात्री सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन चुने गए? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, जो कि डॉक्टर अंबेडकर चुने गए। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न चार नंबर है, भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, छह मौलिक अधिकार प्राप्त है। तो चार का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न पाँच नंबर है, निम्न में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? यानी कि इन चारों में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, संपत्ति का अधिकार। पाँच का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों, अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि जो भी छात्र कल ये पेपर देगा अच्छी तरह से इस वीडियो को देख सके। सो आप लोग सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लीजिए क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो छः नंबर प्रश्न कह रहा है कि कानून का समान संरक्षण शब्दावली कहाँ से लिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा, जो कि अमेरिका से लिया गया है। तो छः का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न सात नंबर है, भारत में वयस्क मताधिकार प्राप्त करने की न्यूनतम आयु क्या है, यानी कि उम्र क्या है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा 18 वर्ष। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न आठ नंबर है, प्रतिनिधि लोकतंत्र का आधार है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो डी इसका राइट आंसर है, जो कि वयस्क मताधिकार। तो आठ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न नौ नंबर है, मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए है, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो नौ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न दस नंबर है, भारत के प्रधानमंत्री ऑप्शन ए है नियुक्त होते हैं, ऑप्शन बी है निर्वाचित होते हैं और ऑप्शन सी है मनोनीत होते हैं और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि भारत के जो प्रधानमंत्री है वह नियुक्ति जो कि नियुक्त होते हैं। तो दस का राइट आंसर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न ग्यारह नंबर जो यहाँ पे प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत जो कि चलाया जा सकता है। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न बारह नंबर है, भारत की राष्ट्रपति की स्थिति तुलनात्मक दृष्टि से निम्नलिखित में से किसके समान है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, जो कि ब्रिटिश महारानी के समान है। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तेरह नंबर है, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है, यानी कि इसकी जो न्यूनतम उम्र क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो यहाँ पे इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, जो कि तीस वर्ष। तो तेरह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न चौदह नंबर है, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या, तो यहाँ पे ऑप्शन ए है पाँच सौ बावन हो सकती है, ऑप्शन बी है पाँच सौ पैंतालीस हो सकती है और, और ऑप्शन सी है 525 हो सकती है और ऑप्शन डी है 550 हो सकते हैं। सो आप लोग कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो ए इसका राइट आंसर है पाँच सौ बावन हो सकती है। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। एक एक प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके 2 फरवरी परीक्षा के लिए, तो याद कर लीजिए। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि लोक सेखा समिति होती है, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो सी इसका राइट आंसर है पंद्रह सदस्य लोकसभा से तथा सात सदस्य राज्यसभा से। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो सोलह नंबर प्रश्न कह रहा है कि राज्यसभा का उप सभापति निर्वाचित होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए है, जो कि राज्यसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। तो सोलह का राइट आंसर ऑप्शन यहाँ पे ए है। अगले प्रश्न सत्रह नंबर है, किसी भी राज्य की विधानसभा की अधिकतम अनुयोग्य सदस्य संख्या सीमा है। तो जो अधिक जो कि अधिकतम अनुयोग्य सदस्य की जो संख्या है वह हम बात कर ले तो ए इसका राइट आंसर है 400 है। तो दोस्तों सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न अठारह नंबर है, विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु क्या है, यानी कि इसका न्यूनतम उम्र क्या है। सो परीक्षा में ध्यान से प्रश्न को पढ़ के समझ लेना है और चारों ऑप्शन को देख लेना है, जो आपको सही लगे उसी को गोला करना है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो डी इसका राइट आंसर है जो कि तीस वर्ष। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न उन्नीस नंबर प्रश्न है, संवैधानिक विषय पर निर्णय देने के लिए कम से कम सर्वोच्च न्यायालय के कितने न्यायाधीशों की बेंच होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले जो कि डी इसका करेक्ट आंसर है पाँच या अधिक। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न बीस नंबर है, भारत मुख्यतः एकात्मक राज्य है, इस विचार का प्रतिपादक है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है जो कि डी डी बसु है। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न इक्कीस नंबर है, संघात्मक ढांचे के लिए अपरिहार्य लक्षण है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन है यहाँ पे हम बात कर ले तो डी इसका राइट आंसर है, इनमें से सभी लक्षण है। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न बाईस नंबर है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची प्रेरणा कहीं से ली गई है, तो कहाँ से ली गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो सी इसका राइट आंसर ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तेईस नंबर है, समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है जो कि सैंतालीस विषय है। अगले प्रश्न चौबीस नंबर है, अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे बी है, केंद्र एवं राज्यों के पास है। तो चौबीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। सो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के और, और सारे सब्जेक्ट का वीडियो मिल सके। सो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो पच्चीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर विधान बनाने की शक्ति देता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए है अनुच्छेद 115। तो 25 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न 26 नंबर है, बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्थलों पर करने का सुझाव दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा जो कि त्रिस्तरीय पर सुझाव दिया गया है। तो 26 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
अगले प्रश्न सत्ताईस नंबर है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि बलवंत राय मेहता समिति ने दिया। तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न अट्ठाईस नंबर है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुसार ग्यारहवीं अनुसूची एवं पंचायती राज संस्थाओं को कितने विषय सौंपे गए हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, जो कि उनतीस विषय, हाँ उनतीस विषय सौंपे गए हैं। तो अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न उनतीस नंबर है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है, कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किया गया है। तो उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न तीस नंबर है, केशवानंद भारती बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने किस विषय पर निर्णय दिया था? यानी कि केशवानंद भारती बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने किस विषय पर निर्णय दिया था? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, संसद संविधान के मूल ढांचे को संशोधित नहीं कर सकती। तो तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न इकतीस नंबर है, जो कि ऑन लायबिलिटी शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? नहीं, यहाँ पे जो प्रश्न करा कि ऑन लिबर्टी शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है, यानी कि इस बुक का लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है यहाँ पे जे एस मिल। तो इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न है, मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है किंतु सर्वत्र वह बंधनों में बंधा हुआ है, यह कथन किसका है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे हम बात कर ले तो सी इसका राइट आंसर है रूसो का। तो बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तैंतीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन एक न्याय प्रकार है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी। ठीक है, अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो चौंतीस नंबर प्रश्न है, भारत में किस आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, इनमें से सभी। ठीक है, यानी कि निश्चित निवास, विवाह, सरकारी सेवा। तो चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न पैंतीस नंबर है, भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि 1955 में पारित किया गया। तो पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न छत्तीस नंबर है, विश्व विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, दो अक्टूबर को मनाया जाता है। तो छत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न सैंतीस नंबर है, भारत के संविधान में महिला संविधान संशोधन किस वर्ष हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन हम बात कर ले तो बीस का राइट आंसर है उन्नीस सौ बावन। सैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
अगले प्रश्न अड़तीस नंबर है, किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो यह जो किए थे, यह जो कि जिन्ना ने किए थे, मतलब कि किए थे, ठीक है। तो अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो उनचालीस नंबर प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच कारगिल युद्ध कब हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी है, उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ। उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न चालीस नंबर है, भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता पर हस्ताक्षर किस वर्ष हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है, यहाँ पे उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। चालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न इकतालीस नंबर है, गुट निरपेक्ष आंदोलन कब अस्तित्व में आया? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा, जो कि उन्नीस सौ इकसठ में आया। इकतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न बयालीस नंबर है, संविधान में बयालीसवां संशोधन कब पारित किया गया? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले बीस का राइट आंसर है उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया। बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न तैंतालीस नंबर है, साकर में कितने देश सदस्य है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, जो कि आठ सदस्य है। तो तैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न चौवालीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य का तत्व नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, जो कि राजनीति दल। तो चौवालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न पैंतालीस नंबर है, उल्फा एक आतंकवादी संगठन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, जो कि भारत का ही है। तो पैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। सो इस क्लास में टोटल यहाँ पे साठ प्रश्न है, जो कि आपके परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो छियालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि किसी नगर निगम के मेयर का चुनाव कौन करता है? सो आप लोग आंसर जानते हैं तो कमेंट करके बताइए। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, वार्ड जो कि काउंसलर। तो छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो सैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त संघ का अंग नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, जो कि यूनिसेफ। तो सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न अड़तालीस नंबर है, विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, आठ मार्च को मनाया जाता है। तो अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न उनचास नंबर है, मनरेगा कार्यक्रम की शुरुआत किसके शासनकाल में हुई थी? तो यह इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, जो कि मनमोहन सिंह के कार्यकाल यानी कि शासन में ही हुआ था। तो उनचास का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न पचास नंबर है, प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है, जो कि मार्शल टीटो थे। तो पचास का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न इक्यावन नंबर है, निम्न में से किसने खुले द्वार की नीति अपनाई? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी है, जो कि अमेरिका ने अपनाई थी, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, बावन नंबर प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, जो कि यू तोंथ, जो यहाँ पे जो प्रश्न करा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे? तो बी ही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, यू, यू थॉन्त, ठीक है, यही थे। तो बावन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न तिरपन नंबर है, यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न चौवन नंबर है, सपाता समझौता पर किस वर्ष हस्ताक्षर हुए? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है 2004 में हुए। तो चौवन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न पचपन नंबर है, दक्षेस का पहला सम्मेलन किस देश में हुआ? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा, जो कि बांग्लादेश में हुआ। तो पचपन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न छप्पन नंबर है, उन्नीस सौ बहत्तर का शिमला समझौता किन दो देशों के बीच हुआ? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ। तो छप्पन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न संता-, संतावन नंबर है, दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी होगा, जो कि काठमांडू में है, स्थित है। तो संतावन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न अंठावन नंबर है, किसकी सिफारिश पर महासभा महासचिव की नियुक्ति करती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए है, सुरक्षा परिषद के जो कि महा सिफारिश पर महासभा महासचिव की नियुक्ति करती है। तो अंठावन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न उनसठ नंबर है, अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, उन्नीस सौ सत्तावन में हुई। तो उनसठ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, साठ नंबर प्रश्न है, किस कमेटी की रिपोर्ट पर भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, आप लोग कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। जो कि यानी ये जो प्रश्न कह रहा है कि किस कमेटी की रिपोर्ट पर भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया, तो वह किया था जो कि सना, यहाँ पे थोड़ा बोलने में सब दिक्कत हो रहा है, आप लोग पढ़ भी सकते हैं, संथानम कमेटी के द्वारा जो कि स्थापित किया गया था। एक बार फिर से प्रश्न को यहाँ पे देख लीजिए, किस कमेटी की रिपोर्ट पर भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया, तो वह जो कि संथानम कमेटी के द्वारा जो कि स्थापित किया था। तो शायद का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो दोस्तों आपको बता दें इस पेपर में, इस क्लास में टोटल यहाँ पे राजनीतिक विज्ञान के साठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सो आप लोग कमेंट करके बताइए। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दीजिए ताकि और भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख के बेहतर से बेहतर रिजल्ट प्राप्त कर सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।